आज हम बनाएंगे दूध में सूजी भिगोकर स्वादिष्ट सीरा, वो भी 10 मिनटों में एकदम दानेदार परफेक्ट। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया है, उसमें डाला है सूजी एक कटोरी। जिस कटोरी से हमने सूजी लिया है उसी कटोरी से दूध ले लेंगे। एक कटोरी दूध में सूजी अच्छे से मिक्स करना है, भिगो देना है। पाँच मिनट तक हम भिगो कर साइड में रख देंगे। पाँच मिनट यहाँ पर हो गया है दूध में सूजी को भिगोते हुए। तो सूजी अच्छे से फूल गई है, दूध पूरा ऑब्जर्व हो गया है। इसे अब साइड में रखेंगे। गैस के ऊपर रखा है मैंने कढ़ाई, एक कटोरी डाला है चीनी और दो कटोरी डाला है पानी। जिस कटोरी से हमने सूजी लिया था उसी कटोरी का यहाँ पर इस्तेमाल करना है हमें। केसर था मेरे पास तो मैंने केसर भी डाल दिया। अच्छे से मिक्स करेंगे पानी और केसर इन सबको। उबाल आने देना है हमें शक्कर के पानी में। यहाँ पर हमें चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ शक्कर का पानी बनाना है। तो अच्छे से उबाल आ गया है। तो इस कढ़ाई को अब हम रखेंगे साइड में। इलायची पाउडर डाला है मैंने। गैस के ऊपर अब मैंने रखा है दूसरी कढ़ाई। एक कटोरी घी ले लेंगे। यहाँ पर हमें घी का इस्तेमाल अच्छे से करना है। एक चम्मच घी डालेंगे। यहाँ पर हमें ड्राई फ्रूट्स को फ्राई कर लेना है। मैंने लिया है बादाम, काजू और सूखा खोबरा। इन्हें ब्राउन कलर होने तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। हल्का सा ब्राउन कलर होते ही निकाल देंगे। आप चाहे तो आपके मनपसंद ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। उसी कढ़ाई में मैंने डाला है एक चम्मच घी। जो सूजी को हमने भिगोकर साइड में रखा था दूध में, आप वो डाल देंगे। बहुत ही स्वादिष्ट बनता है ये शीरा। गैस का फ्लेम यहाँ पर हमें बहुत ही धीमा रखना है, एकदम लो फ्लेम पर रखना है गैस को। अच्छे से मिक्स करते रहेंगे हम सूजी को। अगर मिक्स नहीं किया तो नीचे जलने का डर रहेगा, तो अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। दो से चार मिनट तक हमें सूजी को घी में मिक्स करते रहना है। सूजी को मैंने दो मिनट से अच्छे से मिक्स करते करते देखिए यहाँ पर घी भी ऑब्जर्व हो गया है। यहाँ पर हम डालेंगे दो चम्मच घी। दो चम्मच घी डालने के बाद फिर से और दो मिनट तक हमें सूजी को मिक्स करते रहना है। बहुत ही जल्दी शीरा बनकर तैयार हो जाता है ये और खाने में बहुत ही टेस्टी बनता है। एकदम प्रसाद वाला शीरा जो हम बनाते हैं वैसे ही बनता है। तो यहाँ पर घी सेपरेट होना शुरू हो गया है। तो जैसे ही घी सेपरेट हो जाएगा तो समझ लीजिए यहाँ पर रवा अच्छे से, सूजी यहाँ पर अच्छे से भून गई है। जो शक्कर का पानी हमने बनाकर रखा था वो डाल देंगे।
गैस का फ्लेम यहाँ पर मीडियम करेंगे और मीडियम करके अच्छे से मिक्स करते रहेंगे शीरा को। गैस का फ्लेम यहाँ पर मीडियम करते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब हम डालेंगे ड्राई फ्रूट्स। जो ड्राई फ्रूट्स हमने साइड में रखा था फ्राई करके उसे डाल देंगे। अब गैस का फ्लेम करेंगे धीमा। ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद मिक्स कर लेंगे। अब ढक्कन बंद कर कर एक दो मिनट तक हम सूजी के शीरे को पका लेंगे। बहुत ही स्वादिष्ट बनता है फ्रेंड्स और दानेदार भी बनता है। आप भी ये recipe को ज़रूर ट्राई करिए। तो दो मिनट तक मैंने स्लो फ्लेम पर शीरा को पका लिया है। तो यहाँ पर बनकर तैयार है सूजी वाला शीरा। आपको आज की recipe कैसी लगी है कमेंट के द्वारा ज़रूर बताएँ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। फिर मिलेंगे और एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।